Agritell के YouTube चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज इस वीडियो में हम चर्चा कर रहे हैं कि सुमितोमो कंपनी का पाइक्लोम कीटनाशक क्या है। Pyclome कीटनाशक विभिन्न कीटों के खिलाफ सब्जियों, फलों और अनाज सहित कई फसलों के कीड़ों को नियंत्रित करने में मदद करता है। यह वीडियो इसकी रासायनिक संरचना, क्रिया की विधि, लक्षित कीट और फसलों, लाभ, खुराक और अनुकूलता की व्याख्या करेगा। तो कृपया इस वीडियो के अंत में हमारे साथ बने रहें। यदि आप YouTube को तुरंत देखते हैं तो आने वाले वीडियो अपडेट के लिए सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना याद रखें और यदि आप Facebook पर आते हैं तो लाइक और फॉलो करें। रासायनिक संरचना। Pyclome कीटनाशक में दो रासायनिक संरचना होती है। क्लोथियानिडिन तीन दशमलव पाँच परसेंट, पायरीप्रोक्सीफेन आठ परसेंट एसई। क्रिया का तरीका। सबसे पहले हम इसके प्रत्येक रासायनिक यौगिक की क्रिया के तरीके को जानते हैं। पहला कंपाउंड क्लोथियानिडिन है, जिसमें नियोनिकोटिनोइड होता है। नियोनिकोटिनॉइड्स रासायनिक रूप से निकोटीन के समान कीटनाशकों का एक वर्ग है, जिसका उपयोग कीटनाशक के रूप में किया जाता है। क्लोथियानिडिन और अन्य नियोनिकोटिनोइड्स कीड़ों के केंद्रीय तंत्रिका तंत्र पर कार्य करते हैं। उदाहरण के लिए, क्लोथियानिडिन चूसने और कुछ चबाने वाले कीड़ों को नियंत्रित करता है, जैसे एफिड्स, थ्रिप्स और बीटल। दूसरा यौगिक पायरीप्रोक्सीफेन है, जो कीट वृद्धि नियामक है। यह प्राकृतिक कीट हार्मोन की नकल करता है, जो युवा कीड़ों को वयस्कों में परिपक्व होने से रोकता है। हालांकि, पायरीप्रोक्सीफेन शायद ही कभी वयस्क कीड़ों के लिए जहरीला होता है। इसके बजाय, यह अंडे देने और अंडे सेने को परेशान करता है और युवा कीड़ों को वयस्क रूपों में बढ़ने से रोकता है। इसके अलावा, यह लक्षित कीड़ों को गुणा करने से रोकता है। लक्षित कीट और फसलें। Pyclome कीटनाशक विभिन्न कीटों जैसे एफिड्स, बीटल, कैटरपिलर और माइट्स के खिलाफ सब्जियों, फलों और अनाज सहित कई फसलों के चूसने वाले और चबाने वाले कीड़ों को नियंत्रित करने में मदद करता है। Pyclome कीड़ों की तंत्रिका कोशिकाओं में विशिष्ट रिसेप्टर्स को बांधता है, जिससे पक्षाघात और मृत्यु हो जाती है। इसके अलावा, यह सुनिश्चित करता है कि कीट अब पौधों को नहीं खा सकते हैं और आगे नुकसान को रोकते हैं। फायदे। Pyclome कीटनाशक का उपयोग करने का एक महत्वपूर्ण लाभ इसकी तीव्र क्रिया और लंबे समय तक चलने वाला प्रभाव है।
एक बार लगाने के बाद कीटनाशक जल्दी से कीट के शरीर में प्रवेश कर जाता है, जिससे तत्काल पक्षाघात और मृत्यु हो जाती है। Pyclome कीटनाशक के मुख्य लाभों में से एक इसकी चयनात्मकता है। यह मधुमक्खियों और अन्य परागणकों जैसे लाभकारी कीड़ों पर न्यूनतम प्रभाव डालते हुए विशिष्ट कीट प्रजातियों को प्रभावी ढंग से लक्षित करता है। पारिस्थितिक तंत्र के संतुलन को बनाए रखना और पौधों के समग्र स्वास्थ्य को बढ़ावा देना महत्वपूर्ण है। जब पौधों पर इसका इस्तेमाल किया जाता है तो यह लंबे समय तक सुरक्षा प्रदान करता है और यह सुनिश्चित करने में मदद करता है कि पौधे स्वस्थ और उत्पादक बने रहें। खुराक दो मिलीलीटर प्रति लीटर पानी। सायंकाल के समय पौधों पर Pyclome कीटनाशक का छिड़काव करें। बेहतर परिणाम के लिए इसमें त्रिशूल दस हजार पीपीएम नीम का तेल एक मिलीलीटर पानी की दर से मिलाएं। इसके अलावा spreader cum penetrator super spreader एक मिली तीन लीटर पानी मिलाएं। आवेदन विधि विशिष्ट उत्पाद और उपचारित पौधे के प्रकार पर निर्भर करेगी। अनुकूलता अन्य कीटनाशकों के साथ इसकी अनुकूलता की पुष्टि होना अभी बाकी है, तो किसी भी पौधे पर पहले जांच करें कि उन्हें दूसरों के साथ स्प्रे करें। यदि सभी पौधे स्वस्थ दिखते हैं तो आप बाकी पौधों पर भी यही संयोजन जारी रख सकते हैं। अंत में, यदि आपको यह वीडियो मददगार लगता है तो सब्सक्राइब करें और भविष्य में आने वाले वीडियो अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएं और अगर आप अभी Facebook पर हैं तो फॉलो और लाइक भी करें। खरीदे खरीदे ध्यान रखें। हम आपसे एक नए वीडियो ट्यूटोरियल पर आने वाले वीडियो में फिर मिलेंगे। स्वस्थ रहें और जुड़े रहें।